नमस्कार, SA news की खास बुलेटिन में आपका एक बार फिर से स्वागत है।
दिल्ली में एक डी सी पी और ए सी पी पाए गए कोरोना पॉजिटिव। अब तक राज्य में सात सौ से भी ज्यादा पुलिसकर्मी हो चुके हैं कोरोना से संक्रमित।
भारत समाचार न्यूज चैनल ने चीन के खिलाफ बड़ा कदम उठाते हुए चाइनीज कंपनियों का विज्ञापन न प्रसारित करने का लिया निर्णय। चैनल के संपादक ने ट्वीट कर दी जानकारी।
इतिहास में पहली बार घर पर रहकर डिजिटल मीडिया के जरिए आज मनाया जाएगा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस।
नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने कहा, अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें शुरू करने पर जुलाई में लेंगे फैसला। लॉकडाउन के दौरान अब तक दो पॉइंट पचहत्तर लाख भारतीयों को फ्लाइट्स और जहाजों के जरिए वापस देश में लाया जा चुका है।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह चौबीस जून को करेंगे रूस का दौरा, पिचहत्तरवीं विक्ट्री परेड में होंगे शामिल।
दिल्ली पुलिस ने खोज निकाली नकली स्पेशल छब्बीस, फर्जी सी बी आई अधिकारी बनकर और सम्मोहित करके ठगने वाले एक गैंग का किया पर्दाफाश।
दिल्ली में अब होम क्वारंटीन हो सकेंगे कोरोना पॉजिटिव मरीज, एल जी ने वापस लिया अपना फैसला।
मशहूर बल्लेबाज तमीम इकबाल के बड़े भाई पूर्व बांग्लादेशी क्रिकेटर नफीस इकबाल पाए गए कोरोना पॉजिटिव।
जम्मू कश्मीर के कुलगांव में सुरक्षा बलों ने मुठभेड़ में एक आतंकी को किया ढेर। पिछले कई दिनों से घुसपैठियों ने राज्य में मचाया था आतंक।
केंद्रीय मंत्री अमित शाह द्वारा बनाई समिति ने निजी अस्पतालों से की सिफारिश, कहा कोरोना मरीजों को साधारण आइसोलेशन बेड के लिए अस्पतालों के रेट होने चाहिए आठ हजार से दस हजार रुपए प्रतिदिन।
भारत में कोरोना वायरस के मामले हुए चार लाख के पार, वहीं बारह हजार से भी ज्यादा लोगों ने covid नाइनटीन से गंवाई अपनी जान।
मार्च की तिमाही में पंजाब नेशनल बैंक को मिली बड़ी राहत, बैंक का कम हुआ फंसा हुआ कर्ज, वहीं फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस में आठ हजार करोड़ रुपए रिकवर होने की उम्मीद।
अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डी सी में जॉर्ज फ्लॉयड की मौत के बाद प्रोटेस्ट के दौरान पुलिस की कार जलाने के आरोप में एक महिला को होगी अस्सी साल की सजा।
राज्यसभा में एन डी ए का पलड़ा हुआ भारी, आठ सीटों की जीत के साथ पहली बार संख्या हुई सौ के पार।
पाकिस्तान में कराची के घनी आबादी वाले लियाकताबाद इलाके में हुए बम धमाकों में दो पाकिस्तानी जवान समेत चार लोगों की हुई मौत।
इटली के नेशनल हेल्थ इंस्टीट्यूट के एक अध्ययन के मुताबिक देश में कोरोना का पहला मामला सामने आने के, के महीनों पहले ही वायरस था मौजूद।
एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की खुदकुशी के मामले में कोर्ट ने दी सलमान खान और करण जौहर सहित पांच के खिलाफ केस को मंजूरी। तीस जून को मुंबई की कोर्ट में होगी सुनवाई।
अहमदाबाद में तेईस जून को नहीं निकलेगी जगन्नाथपुरी की रथ यात्रा। शहर में रोज आ रहे सैकड़ों कोरोना केस को मद्देनजर रखते हुए गुजरात हाईकोर्ट ने लगाई रोक।
देश में नहीं थम रही कोरोना वायरस की रफ्तार। उत्तराखंड में निकले एक सौ एक नए कोरोना पॉजिटिव मरीज, जिसमें बीस हेल्थ वर्कर भी पाए गए कोरोना संक्रमित।
covid nineteen theme phishing अभियान के रूप में इक्कीस जून को भारत बन सकता है उत्तर कोरिया के हैकरों के हमले का शिकार। हैकर्स की लिस्ट में छह देश हैं, जिनमें भारत समेत सिंगापुर, दक्षिण कोरिया, जापान, यू के और अमेरिका भी हैं शामिल।
आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर sant rampal ji की विचारधारा से प्रभावित लोगों ने भक्ति योग करने का दिया संदेश। भक्ति योग बाई sant rampal ji hashtag Twitter पर कर रहा है ट्रेंड।
और आज का SA news का सवाल, लोग दुखी होकर आत्महत्या कर लेते हैं, आखिर इसको कैसे रोका जा सकता है? अपना जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें।